Hi friends, welcome to my channel. आज आप सबके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ Choco lava cake की रेसिपी। और आप देख सकते हैं ये केक कितना सॉफ्ट बना है और जो अंदर की chocolate है वो अच्छे से मेल्ट हो गई है। और इस Choco lava cake को बनाने में आपको सिर्फ 15 से 20 मिनट लगेंगे और इसे बनाने के लिए आपको ओवन की ज़रूरत नहीं है, कढ़ाई में ही आप बहुत टेस्टी Choco lava cake बना सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो केक बनाने के लिए सबसे पहले हमें कढ़ाई को प्रीहीट करना है। तो कढ़ाई में हम डालेंगे नमक। तो आप कोई भी सस्ते से ब्रांड का नमक यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं और कढ़ाई के अंदर इस तरीके से नमक को फैला देंगे। तो यहाँ पे ये जो नमक है मैं कई बार यूज़ कर चुकी हूँ, इसलिए आपको इसका कलर थोड़ा सा अलग दिखेगा। तो आप भी नमक को यूज़ करने के बाद फेंकें नहीं, बार बार आप इसको यूज़ कर सकते हैं बेकिंग के लिए। अब इसके ऊपर कोई भी स्टैंड रख देंगे जो कढ़ाई में अच्छे से सेट हो सके। साथ ही में उसके ऊपर रख देंगे प्लेट। तो इसको अच्छे से सेट कर देंगे, साथ ही में प्लेट रख देंगे। गैस कर देंगे लो टू मीडियम फ्लेम पे और इसको ढक के हम अच्छे से प्रीहीट करेंगे। तो इस कढ़ाई को हम प्रीहीट होने देते हैं, चलते हैं बाकी की तैयारियां कर लेते हैं। और अब हमें केक बनाने के लिए चाहिए ओरियो बिस्किट। तो यहाँ पे ये मैंने दो छोटे पैकेट लिए हैं, एक बड़ा पैकेट लिया है। तो आप चाहें तो चार पैकेट यहाँ पे ले सकते हैं छोटे वाले। अब इन बिस्किट को हम डालेंगे जार के अंदर। तो मैं ऐसे ही साबुत डाल रही हूँ, आप चाहें तो तोड़ के भी डाल सकते हैं। इन बिस्किट्स का हमें पाउडर बनाना है, अच्छे से पीस लेना है। तो सारे हम ये बिस्किट इसमें डाल देंगे और इतने बिस्किट में दो Choco lava cake बनके रेडी होंगे। तो इसका ढक्कन बंद कर देते हैं और इसे अच्छे से पीस लेंगे। ध्यान रखें हमें इसे अच्छे से पीसना है, इसमें कोई भी बिस्किट नहीं रहना चाहिए। ये देखिए इसका अच्छे से हम पाउडर बना लेंगे इस तरीके से। और अब इसी जार के अंदर हम डालेंगे बेकिंग पाउडर। तो ये हम इसमें डालेंगे आधा बड़ा चम्मच के करीब। और साथ ही में डाल देंगे इसमें पाउडर शुगर एक बड़ा चम्मच। तो चीनी को आप अच्छे से पीस लें तो पाउडर शुगर रेडी हो जाएगा। साबुत चीनी इसमें आपको नहीं डालनी है, पाउडर शुगर ही डालना है। तो एक बड़ा चम्मच डाल देंगे और साथ ही में अब इसमें हम डालेंगे दूध आधा कप। तो अभी हम पहले थोड़ा ही दूध डालेंगे, ज़रूरत लगेगी तो आप बाद में और दूध इसमें ऐड कर सकते हैं। और दूध डालने के बाद हमें इसे अच्छे से ब्लेंड करना है। ये देखिए इस तरीके का पेस्ट बन जाना चाहिए, बहुत ज़्यादा पतला हमें इसका बैटर नहीं चाहिए, इस तरीके का थिक बैटर चाहिए। अब यहाँ पे ले लेंगे इस तरीके की बाउल ले लेंगे, अगर आपके पास नहीं है तो जो नॉर्मल हम घर में कटोरियाँ यूज़ करते हैं वो भी आप ले सकते हैं। उसके ऊपर अच्छे से आप ऑयल लगा लें या आप नीचे बटर पेपर भी इस पर लगा सकते हैं। तो इस बाउल के अंदर हम अच्छे से ऑयल को लगा लेंगे, जिससे कि जब हम इसमें जो केक है उसको निकालें आसानी से निकल जाए। अच्छे से ऑयल लगाने के बाद अब इसके अंदर हम डाल देंगे ये केक का बैटर।
बस ध्यान रखें, बहुत ज़्यादा पतला बैटर नहीं होना चाहिए। जो बैटर की कंसिस्टेंसी है वो इस तरीके की होनी चाहिए जैसा आप देख रहे हैं वीडियो में। तो यहाँ पे मैंने सिर्फ आधा कप ही दूध इसमें डाला है, मुझे और डालने की ज़रूरत नहीं लगी है। तो ये देखिए, इसको ना बाउल को हम पूरा ऊपर तक नहीं भरेंगे, थोड़ा सा खाली छोड़ देंगे। अब इसके बीच में हम रख देंगे डार्क chocolate. तो यहाँ पे मैं ये अमूल की जो डार्क chocolate है ना वो यूज़ कर रही हूँ। तो ये chocolate हम इसमें रख देंगे। chocolate थोड़ी सी ज़्यादा ही डालें क्योंकि जब ये chocolate अच्छे से मेल्ट होती है ना तो उसके साथ केक खाना बहुत ही टेस्टी लगता है। तो बस इसके ऊपर जो बैटर है ना इस तरीके से फैला देंगे, मतलब ये जो chocolate है इसको ढक देंगे और हल्का सा इसको टैप करेंगे। अब चलते हैं कढ़ाई की तरफ। तो यहाँ पे जो हमने कढ़ाई रखी थी प्री हीट करने के लिए, मतलब अच्छे से कढ़ाई गर्म हो चुकी है। अब ये जो बाउल है हम इसके अंदर रख देंगे। तो बहुत ही सावधानी से रखें क्योंकि कढ़ाई बहुत ज़्यादा गर्म है। तो इसको अच्छे से हम सेट कर देंगे। अब गैस की फ्लेम को हम बिल्कुल लो कर देंगे और लो फ्लेम पे हम इसे 15 से 20 मिनट तक ढक के बेक करेंगे। ध्यान रखें 15 मिनट तक हमें इसका ढक्कन बिल्कुल भी नहीं हटाना है। 15 मिनट के बाद आप एक बार चेक कर सकते हैं, अगर आपको लगता है कि साइड से हल्का सा ये कच्चा है तो आप इसे 5 मिनट के लिए और बेक कर सकते हैं, लेकिन मैं इसे टोटल 20 मिनट के लिए बेक करूँगी। तो टोटल 20 मिनट हो चुके हैं, घड़ी देख के आपको यहाँ पे चेक करना है। तो टूथपिक लेंगे और साइड में डालेंगे और ये देखिए बिल्कुल क्लियर है, बिल्कुल भी बैटर इसके ऊपर नहीं है। अगर आपको लग रहा है कि हल्का सा बैटर इस पे लग रहा है टूथपिक पे तो आप 2 से 3 मिनट तक और इसे बेक कर सकते हैं, लेकिन ये बिल्कुल परफेक्ट बना है, अच्छे से बेक हो गया है। अब हम इसे कढ़ाई में से निकाल लेंगे और बस थोड़ा सा इसको ठंडा करेंगे, ज़्यादा ठंडा नहीं करेंगे। अब साइड से ना इसको धीरे धीरे ऐसे हटाएंगे और बहुत ही आसानी से ये केक बाहर निकल जाता है, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। अब इसके ऊपर कोई भी प्लेट रख देंगे, प्लेट को इस तरीके से उल्टा करेंगे और हल्का सा इसको टैप करेंगे और धीरे से हटाएंगे। और ये देखिए कितना यम्मी हमारा ये Choco lava cake बन के रेडी हुआ है, बहुत अच्छे से बेक हो गया है। आप चाहें तो इसे ऐसे ही सर्व कर सकते हैं, लेकिन मैं इसके ऊपर थोड़ा सा पाउडर शुगर डाल रही हूँ इस तरीके से, इससे ये और ज़्यादा टेस्टी लगेगा। अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं इस तरीके से ऊपर से पाउडर शुगर को इसके ऊपर डालना। अब मैं आपको काट के दिखाती हूँ। ये देखिए जो केक है बिल्कुल सॉफ्ट बना है और अंदर की जो chocolate है ना अच्छे से मेल्ट हो गई है और बहुत ही सॉफ्ट हमारा ये केक बन के रेडी हुआ है। तो एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, मुझे पूरी उम्मीद है आपको ये बहुत पसंद आएगा। आज की मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को Subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और कौन-कौन इस तरीके से Choco lava cake बनाता है ये भी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट लिख के ज़रूर बताइएगा। तो हम जल्दी ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।